नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नक्सल क्षेत्र के युवाओं को सहाय योजना से जोड़े सीएम हेमंत। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने यह घोषणा की है कि खेल और खेल प्रतिभा को बढ़ावा देने के लिए खेल विभाग सहाय योजना पर काम कर रहा है। इस योजना से नक्सल प्रभावित क्षेत्रों के युवाओं को जोड़ने की योजना है। ये युवा अवसर मिलने पर खेल में अपना जौहर दिखाएंगे और राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी चमक बिखेरेंगे। उनमें उन्नीस वर्ष से कम उम्र के युवाओं को जोड़ा जाएगा। बता दें, योजना के तहत पंचायत स्तर से बच्चों को प्रखंड एवं जिला स्तर तक के खेलों के लिए तैयार किया जाएगा। मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में फिर से मानसून के सक्रिय होने जा रहा है। बता दें, दो सितंबर के बाद एक बार फिर से मानसून सक्रिय और झमाझम बारिश होगी। दक्षिणी छत्तीसगढ़ में कम दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। वर्तमान में इसका फैलाव विशाखापट्टनम तक देखने को मिल रहा है। बता दें, इस कम दबाव के क्षेत्र से ही होकर अभी मानसून का टर्फ लाइन गुजर रहा है। ऐसे में इसका असर राज्य में एक से दो दिनों में दिखने को मिल सकता है। शिक्षकों के वैक्सीनेशन के लिए विशेष कैंप। रांची के स्कूल शिक्षकों और शिक्षकेतर कर्मचारियों के वैक्सीनेशन को लेकर विशेष कैंप लगाया जा रहा है। बता दें, चार सितंबर तक यह कैंप सभी प्रखंडों में चलेगा। वैक्सीनेशन कैंप में पहली से लेकर आठवीं कक्षा तक के शिक्षकों को भी टीका लेना है। स्कूलों को निर्देश दिया गया है कि शिक्षकों और सभी कर्मियों के टीकाकरण के बाद प्रतिदिन का डाटा गूगल शीट पर जिला कार्यालय का उपलब्ध कराए, जिससे कि यह पता चल पाए कि किस प्रखंड में कितने शिक्षकों का टीकाकरण हो चुका है। बता दें, डीईओ डीएससी के साथ चिकित्सा विभाग की बैठक में यह फैसला लिया गया था। टीकाकरण का काम पूरा होने के बाद सरकार स्कूल खोलने पर विचार कर सकती है। मानव तस्करी की शिकार झारखंड की दो युवतियां व आठ बच्चे दिल्ली से मुक्त। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर लगातार मानव तस्करी के शिकार बालक बालिकाओं को मुक्त कराकर उन्हें पुनर्वास किया जा रहा है। बता दें, इसी कड़ी में मानव तस्करी के शिकार झारखंड की दो युवतियों एवं आठ बच्चों को दिल्ली से मुक्त कराया गया है। उन्हें पुनर्वास के लिए झारखंड लाया जा रहा है। उन्हें एकीकृत पुनर्वास सह संसाधन केंद्र दिल्ली झारखंड भवन एवं बाल कल्याण संघ के सहयोग से मुक्त कराया गया है। तेजस्विनी व्हाट्सएप ग्रुप से महिलाओं की सुरक्षा। रांची रेल डिवीजन से आने जाने वाले यात्रियों के लिए आरपीएफ ने तेजस्विनी नामक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है। इस ग्रुप में सिर्फ महिला यात्रियों को जोड़ा जा रहा है, जो प्रतिदिन कामकाज को लेकर पैसेंजर एक्सप्रेस या पैसेंजर ट्रेन से यात्री करते हैं। बता दें, इस ग्रुप में आरपीएफ की महिला कांस्टेबल और अधिकारी जुड़े हैं। इसके माध्यम से व्हाट्सएप में मदद संबंधित दी गई छोटी से छोटी सूचना पर तत्काल कार्रवाई की जाती है।
झारखंड में खेल नीति पर हो रहा काम, दिखेगा बदलाव। राज्य की नई खेल नीति का ड्राफ्ट लगभग तैयार है। बता दें, नीति में पूरे राज्य में एक खेल संस्कृति विकसित करने पर जोर दिया जा रहा है। हर प्रखंड में एक निःशुल्क डे बोर्ड सेंटर होगा। इसके अलावा हर जिले में रेसिडेंशियल सेंटर होगा। यहाँ रहने, भोजन तथा प्रशिक्षण की पूरी व्यवस्था होगी। हॉकी को बढ़ावा देने के लिए खूंटी, सिमडेगा, गुमला सहित चार जिलों में स्टेडियम का निर्माण किया जा रहा है। फुटबॉल मैदान भी बन रहे हैं। पोटो हो खेल योजना के तहत हर पंचायत में एक खेल मैदान बनाने पर काम हो रहा है। वहीं खिलाड़ियों के लिए स्कॉलरशिप योजना के तहत खिलाड़ियों को हर महीने तीन हज़ार से छः हज़ार रुपये की स्कॉलरशिप मिलेगी। झारखंड पुलिस के जवानों के लिए संदेश, परिवार व बच्चों का भी ख्याल रखे डीजीपी कमल। झारखंड के पूर्व डीजीपी कमल नयन चौबे सेवानिवृत्त हो गए। बता दें, इस अवसर पर जैप ग्राउंड में उनके विदाई समारोह का आयोजन किया गया। मुख्य अतिथि पूर्व डीजीपी कमल नयन चौबे ने कहा कि सेवानिवृत्ति के बाद क्या करेंगे अभी सोचा नहीं है, लेकिन जो भी करेंगे उससे वे सभी के करीब ही रहेंगे। बता दें, झारखंड पुलिस के जवानों के लिए उन्होंने संदेश दिया कि वह अपने परिवार व बच्चों का भी ख्याल रखे। अभियान में वह महीनों घर से बाहर रहते हैं, इसके बावजूद जब भी घर लौटे बच्चों को पूरा समय दे, बच्चों में अच्छी शिक्षा व अच्छा संस्कार दे। विधायक आवास घेरेगी जल सहिया। लंबित पाँच सूत्री मांग के समर्थन में तीन सितंबर को विधायक आवास का घेराव किया जाएगा। बता दें, इस निमित्त मंगलवार को जल सहिया संघर्ष मोर्चा की बैठक गांधी मैदान में हुई। बैठक में जल सहिया की विभिन्न समस्याओं पर चर्चा की गई। लंबित पारिश्रमिक का भुगतान, प्रोत्साहन राशि का भुगतान आदि मांगों को लेकर जल सहिया शासन प्रशासन पर गर्म है। बता दें, जल सहिया ने कहा कि केंद्र व राज्य सरकार ने गांव में शुद्ध पेयजल व स्वच्छ वातावरण तैयार को लेकर ग्राम पेयजल एवं स्वच्छता समिति का गठन किया। समिति के सचिव जल सहिया बनाई गई है। झारखंड सरकार के खाते से फिर केंद्र सरकार ने काटे पैसे। केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय ने एक बार फिर झारखंड सरकार को झटका दिया है। ऊर्जा मंत्रालय ने दामोदर घाटी निगम का बकाया वसूलने के लिए आरबीआई में राज्य के खाते से सात सौ चौदह करोड़ रुपए काट लिए हैं। बता दें, डीवीसी की बकाया राशि की दूसरी किस्त के रूप में केंद्र की ओर से झारखंड के खाते से सात सौ चौदह करोड़ रुपए काट लिए जाने के बाद एक बार फिर झारखंड में इस मुद्दे पर केंद्र और राज्य के बीच तल्खी बढ़ गई है। झारखंड में बारह नए केस मिले हैं, जो रांची से दो, बोकारो से दो, धनबाद से एक, पश्चिमी सिंहभूम से एक, देवघर से एक, सिमडेगा से एक, गोड्डा से एक, जामताड़ा से तीन मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ तीस है। भारत में तैंतालीस हज़ार अड़सठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख बहत्तर हज़ार सात सौ बाईस है।
केंद्र सरकार का रवैया बर्दाश्त के लायक नहीं, झामुमो। डीवीसी यानी दामोदर नगर निगम के बकाया मद में राशि काटने को सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा ने गलत ठहराया है। झामुमो महासचिव सह प्रवक्ता विनोद पांडे ने मंगलवार को इसे गलत ठहराते हुए कहा कि केंद्र का रवैया बर्दाश्त करने लायक नहीं है। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कई दफा जीएसटी और केंद्रीय करों का पैसा देने की मांग उठाई है, लेकिन केंद्र सरकार ने कोई कार्रवाई नहीं की। अब राज्य के खाते से सात सौ चौदह करोड़ रुपए काट लिए गए हैं। केंद्र का ऐसा व्यवहार समझ से परे है। मानसून सत्र तीन से प्रवेश के लिए दोनों डोज अनिवार्य। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र के दौरान उन्हें ही परिसर में प्रवेश मिल पाएगा जिन्होंने कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीन की दोनों डोज ली है। जिन्होंने वैक्सीन की दोनों डोज नहीं ली है उन्हें कोरोना की निगेटिव जांच रिपोर्ट दिखानी होगी। ऐसा नहीं करने पर उन्हें प्रवेश नहीं मिलेगा। बता दें, तीन से नौ सितंबर तक प्रस्तावित सत्र में कानून व्यवस्था बनाए रखने, कोविड से संबंधित प्रोटोकॉल और कोरोना जांच सुनिश्चित करने का आदेश झारखंड विधानसभा के अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने दिया है। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा दो को खूंटी आएंगे। केंद्रीय मंत्री सह खूंटी के सांसद अर्जुन मुंडा दो सितंबर को खूंटी आएंगे। उनके साथ असम के सांसद सह झारखंड प्रदेश प्रभारी दिलीप सैकिया भी खूंटी आ रहे हैं। बता दें, दोनों नेताओं का दो सितंबर की सुबह साढ़े आठ बजे नेताजी चौक पर स्वागत किया जाएगा। तीन सितंबर को अपराह्न साढ़े चार बजे से रनिया के डीलर बागू साहू के पीडीएस की दुकान और साढ़े पाँच बजे रनिया के मरचा गांव में डीलर शिवनारायण साहू की दुकान में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना का शुभारंभ करेंगे। जातीय जनगणना के समर्थन में उतरे आदिवासी। झारखंड आदिवासी संयुक्त मोर्चा आदिवासी छात्र संघ केंद्रीय समिति की पहल पर मंगलवार को आदिवासी मूलवासी सामाजिक संगठनों की बैठक रांची प्रेस क्लब में हुई। इसमें जातीय जनगणना और स्थानीय नीति पर चर्चा की गई। बैठक की अध्यक्षता डॉक्टर कर्मा ने की। बैठक में पांच सूत्री निर्णय और प्रस्ताव पारित किया गया। इसमें जातीय जनगणना के संदर्भ में झारखंड सरकार राज्य के आवाम की जनभावना के अनुरूप आगामी जातीय जनगणना में शामिल करने की अनुशंसा केंद्र सरकार को भेजने, झारखंड के मूलवासियों की स्थानीय नीति नियोजन नीति अविलंब परिभाषित करने, झारखंड में बाहरी चारागाह को रोकने, मूल निवासियों को हक देने की बात कही गई। रांची नगर निगम ने फ्लैट बुकिंग की तारीख बढ़ाई। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत एचईसी के धुरवा के आनी में बन रहे फ्लैट की बुकिंग की तारीख रांची नगर निगम की ओर से आगे बढ़ा दी गई है। आवेदकों की भीड़ को देखते हुए नगर निगम ने आवेदन फॉर्म जमा करने की तिथि 15 सितंबर तक के लिए बढ़ा दी है। बता दें, योजना में एक हज़ार आठ फ्लैट का निर्माण नगर निगम द्वारा किए जा रहे हैं।
धार्मिक स्थल खोलने को लेकर पदयात्रा। झारखंड के सभी जिला में महीनों से बंद पड़े धार्मिक स्थलों को खोलने की मांग को लेकर राजधानी में बुधवार को दिन के चार बजे पदयात्रा कार्यक्रम होगा। बता दें, पदयात्रा पहाड़ी मंदिर मुख्य द्वार के समीप से आरंभ होगी और हरमो रोड में गाड़ी खाना, अपर बाजार सहित चौक मेन रोड से होकर अल्बर्ट एक्का चौक पहुंचेगी, जहां पर झारखंड सरकार से धार्मिक स्थल को खोलने की मांग की जाएगी और पाँच मिनट का सांकेतिक प्रदर्शन होगा। कार्यक्रम में शक्तिपीठ रजरप्पा समेत विभिन्न प्रमुख मंदिर कमेटी से जुड़े लोग एवं श्रद्धालु शामिल होंगे। एचईसी की बिजली काटने पर दीपक प्रकाश ने ऊर्जा सचिव से बात की। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सह राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने एचईसी में काटे गए बिजली को लेकर ऊर्जा सचिव अविनाश कुमार से फोन में बात की। उन्होंने कहा कि सिर्फ एचईसी की ही बिजली बिल बकाया है क्या? उन्होंने मंगलवार को कहा कि झारखंड के कई ऐसे संस्थान हैं जिस पर लाखों रुपए का बकाया है। कानून सबके लिए बराबर होता है। अगर एचईसी की बिजली काटी गई है तो सभी को बिजली काटी जानी चाहिए। इसके बाद ऊर्जा सचिव ने त्वरित कार्रवाई करते हुए बिजली बहाल करने की बात कही है। एसपी ने 50 असहाय मेधावी छात्र छात्राओं को निःशुल्क मोबाइल दिया। सामुदायिक पुलिसिंग के तत्वावधान में जिला पुलिस उपकरण बैंक के माध्यम से मेधावी एवं असहाय छात्र छात्राओं के बीच मंगलवार को मोबाइल व लैपटॉप का वितरण किया गया। इससे ऑनलाइन पठन पाठन से बच्चे वंचित न हो सके। पुलिस उपकरण बैंक में जमा मोबाइल को निःशुल्क एकत्रित नया 50 स्मार्टफोन एवं एक लैपटॉप को तृतीय वितरण समारोह में वितरित किया गया। प्रदान संस्था के तत्वावधान में मंगलवार को मनरेगा और ग्रामीण आजीविका विषय पर वेबिनार का आयोजन किया गया, जिसमें चार राज्यों झारखंड, छत्तीसगढ़, कर्नाटक और पश्चिम बंगाल के मनरेगा आयुक्तों सहित विभिन्न राज्यों की गैर सरकारी संस्थाओं के प्रतिनिधियों ने भाग लिया। वेबिनार का उद्देश्य अलग अलग राज्यों में मनरेगा अंतर्गत होने वाले गतिविधियों के बारे में समझ बनाना और आगे क्रियान्वयन को लेकर रणनीति बनाना था। बता दें, वेबिनार की औपचारिक शुरुआत प्रदान के कार्यकारी निदेशक नरेंद्र नाथ दामोदर द्वारा किया गया। पीएलएफआई का सक्रिय नक्सली गिरफ्तार। रनिया थाना पुलिस ने प्रतिबंधित नक्सली संगठन पीएलएफआई के सक्रिय सदस्य सुनील सिंह को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। बता दें, वह सिमडेगा जिले के कोलेबिरा का रहने वाला है। पुलिस को दिए गए स्वीकारोक्ति बयान में सुनील सिंह ने बताया कि 18 मई 2021 को डिग्री के आई टोली के पास पुलिस और पीएलएफआई की मुठभेड़ हुई थी। धन्यवाद।